बास्ताई रेडिंग ग्रूब में आप सभी लोगों के एक बार फिशे सोगत करते तो दोस्तों आज मार्केट आप लोग दिखोगे कहने की वॉलिटी लीटिव साइडवे मुमेंटम रहा वॉलिटी कहां पर ग्याप खुलते ही मार्केट डारिक नीचे गी रहा उसके बाद साइडन मार्केट रिकोवरी हुआ दैन टोटाली मार्केट साइडवे टू बुलीज मार्केट हो गया राइट जैसे मैंने आप लोगों को कल वीडियो के अंदर एक चीज़ एक्स्प्रेंड करके रखा था कि मार्केट की मुव ओ कहीन है कि बाइंग साइट के अंदर आप लोगों को याद है आई होग आप देखो कि इस लेवेल को मार्केट टच नहीं किया और हम लोगों को भी डाउन साइड की मुमेंटम देखने को नहीं मिला जैसे मैंने कल आप लोगों को एक्स्प्रेंड किया तो इस रीजनल लॉजिक के साथ के मार्केट के अंदर बुलिस मुमेंटम है मार्केट यहां पर उपर आने के बाद मार्केट साइड हो जा रहा है यह कहिने कि बायर मार्केट की पोटेंट्स आने और एक चीज़ मैंने आप लोगों को ओल्वेस एक्स्प्रेंशन किया है मार्केट एगेन एगेन के उपर आने की कोशिस कर रहा है मार्केट नीचे तो कर दे रहा है सिला नीचे तो कर दे रहा है मार्केट एगेन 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 के उपार आने की पूरी कोशिस कर रहा है है ना तो दोस्तों वोफफुली एक बरा मुमेंटम पेंडिंग है लेक्ने मार्केट ओपेंडिंग में बरा मुमेंटम की हम लोग के एक्षप्टेशन कर रहे हैं कैसे कहां पर किस टाइब से आ सकता है वो डिसकस करने से पहले पहले में अब लोगों को मेरी पोजिशन मुग दिखा हूँ मेरा जो ऑडर बुक को जिस टाइब से मैंने की पोजिशन मने आ था और 1222 में अपने पोजिशन को अरप किया आप देखोगे मेरी ओवराल पी अनल अग अब देखोगे एक लोग एलेक्षन के बाद से लेके अभी तक अगर आप देखोगे मेरा ओवराल पी अनल इकोटी म मैं अभी भी में कर रहा हूँ देखोगे में एक चीज़ आप लोगों को एक्क्स करता हूँ कि आप अपने रिक्स को मैनेज करते जाहिए जितना लॉस अब ले रहे उससे ज्यादा पॉफिट लीज आप देखो इस हपते के अंदर या चार तरीके बाद जो एक सरजल के ब या एक दिन में नैंटीन डाउजन का पॉफिट किया इसलिए है ना तो अब देखो कि में कहीन है कि अभी भी पॉफिट हूँ आज का लॉस को कैल्कुलेशन करने के बाद भी एक सिंप्ली चीज़ में फॉलो करने की कोशिश करता हूँ रिक सीबॉट अपने लॉस को मैने करो और पॉफिट को दोस्तों चोड़ दो हैना लॉस मैनेज करना आप मार्केट के अंदर सीख जाओ अभी हम लोग डिसकस करेंगे कल मार्केट किस टाइप से मुमेंटम कर सकता है एगेन में आप लोगों को कहूंगा कल मैनी नेक्स टेडिंग डेम अध्रा तारिक मार्के मार्केट के अंदर हम लोग कैसे मुमेंटम की कल्कुलोशन कर रहे हैं मार्केट की ओवराल चाल नो डाउड यहां पर बुली से जिस टाइप से मार्केट मूव कर रहा है सेलिंग की कोई तो सिनारियो मुझे देखने को नजर में नहीं आ रहा है सेलिंग की लिए मैं एक ही जैसे आज का मैंने आप लोगों को लेवल से आर करके रखा था तो 23,305 की आरों टज भी नहीं किया डाउनसेट की मुमेंटम नहीं आया उस हिसाब से दोस्तों अध्रा तारिक को मेरा लेवल है 23,30 जो लेवल चाल से मार्केट में मुमेंटम स्टार्ट हुआ इस लेवल को होके resistance breakout करता है तो भी आपर मेरा buying side की planning है आईदर मार्केट यहाँ पर gap up कुल के थुरा नीचे आके then resistance breakout कर जाता है तो भी मेरा buying side की planning है जब तक इस लेवल को touch ना करता है तो मेरा buying side selling का कोई planning नहीं रहेगा इस लेवल की उपार में buying side ही planning करूंगा market gap up खुला नारेग नीचे आ गया then resistance breakout करके उपार आएगा तो मेरा buying side की planning हो जाएगा market assume करो flat opening हो के resistance breakout कर रहे तो भी है market gap down खुलने के बाद resistance breakout कर रहे है तो मेरे लिए बहुत अच्छी बाद है even gap up खुलने के बाद भी resistance breakout कर रहे है तो भी मेरा upper side का काईने की planning रहेगा any scenario 23,337 को जब तक touch नहीं कर जाता है उसकी उपर से मेरा mindset की planning होगा बाकी में सारे premium channel के अंदर update करने की पूरी कोशिस करूँगा अगर आप भी मेरे premium channel के अंदर जूनना चाहरे हो तो नीचे दिएगे number पे call and whatsapp कर साथ हूँ thank you so much for watching this video